तो आज है हेल्दी फ़ूड सीरीज़ का डे टेन। तो आज हम बनाएँगे Chicken Tikka बहुत ही हेल्दी तरीके से। तो चलिए झटपट चलते हैं किचन की तरफ़। यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल में कर्ड और उसके बाद ही ले लेना है थोड़ा सा बेसन ताकि जो बाइंडिंग है चिकन में वो अच्छे से आ जाए। फिर यहाँ पे मैंने बेसन यूज़ किया है, उसके बाद स्वाद अनुसार नमक, उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, इसके बाद जिंजर गार्लिक पेस्ट, उसके बाद यहाँ पे काली मिर्च और जीरे का पेस्ट, आप चाहे तो पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने डाला है गरम मसाला। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है।
फिर यहाँ पे मैंने।
मैंने डाल दिया है बोनलेस चिकन 100 ग्राम के करीब और यहाँ पे मैंने इसे छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया है आधा नींबू का रस। तो अगर आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे लास्ट में मैंने क्या किया है, सरसों तेल को ऐसे गर्म कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे डाल दिया है अजवाइन। अजवाइन को थोड़ी देर पका लेना है जब तक ये थोड़ा डार्क ब्राउन कलर के ना हो जाए। उसके बाद हम यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे छौंक लगाएँगे। उसके ऊपर अच्छे से दही चिकन पे डाल के और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे मैरिनेट होने के लिए एक से दो घंटे के लिए छोड़ देना है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आधे घंटे के लिए कम से कम इसे मैरिनेट होने के लिए रख दें। उसके बाद यहाँ पे एक दो घंटे बाद मैंने निकाला है फ्रिज से। उसके बाद यहाँ पे मैंने कैप्सिकम के क्यूब्स कट कर लिए हैं, फिर अनियन के क्यूब्स ऐसे, और इसे मिक्स कर दिया है। आप यहाँ पे चाहे तो टमाटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो फिर से वापस यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया है सब चीज़ों को, ताकि जो कोटिंग हर एक के ऊपर अच्छे से लग जाए कैप्सिकम, अनियन और चिकन के पीसेस पे। तो ये एकदम मिक्स होके बिल्कुल रेडी है। अब पैन को गर्म कर लेना है। नॉन स्टिक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला है और बस ऐसे एक एक पीसेस उठा के यहाँ पे रखते जाना है। कैप्सिकम, अनियन और चिकन के सब पीसेस रैंडमली उठा के ऐसे सब रख दिया है। और जब ये एक साइड से जब पक जाए फिर इसे पलटना है, उसके पहले इसे कुछ हिलाना नहीं है। तो ये देखो पकते हुए एक से दो मिनट हो गए, कलर भी चेंज हो गया है। अब इसे दूसरे साइड टर्न कर देंगे। तो ये देखो एक तरफ़ से ऐसे सिक गया है, अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो दूसरे साइड से भी चारों साइड से ऐसे ही पका लेंगे। और क्योंकि हमने मैरिनेस मैरिनेशन के लिए हमने एक से दो घंटे के लिए छोड़ा था, तो चिकन ऐसे ही बहुत आसानी से सॉफ्ट हो चुके थे। बस थोड़ा सा ये रोस्ट हो जाएँगे तो बस ये एकदम अच्छे से कुक हो जाएँगे चिकन। तो ये देखो एकदम पक चुका है, मैंने चारों तरफ़ से अच्छे से पका लिया है। तो ये था फर्स्ट बैच। अब यहाँ पे मैंने फिर दूसरी बार भी ऐसे डाल दिया है और जो भी मसाले थे इसके ऊपर अच्छे से डाल दिया है। फिर यहाँ पे मैंने इसको कुक कर लिया है और ऊपर से थोड़ा सा ऑयल स्प्रिंकल किया, थोड़ा सा ही डाला है। और इसे भी वैसे सेम प्रोसेस से पका लेंगे जब तक कि अच्छे से चारों तरफ़ से वो कोटिंग ना आ जाए। तो इसे भी अलट पलट के अच्छे से पका लेना है।
और ये बस ऑलमोस्ट ये रेडी है, अब इसे सर्व कर लेंगे चटनी, नींबू और प्याज के साथ। और इसे गर्मा गर्म आप खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी है। तो ज़रूर वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लेना।